नमस्कार दोस्तों, तो इस साल इंडिया में Redmi 9 सीरीज के इतने सारे वेरिएंट के बाद Redmi Note 9, Redmi Note 9 Pro, Redmi Note 9 Pro Max के तीनों के तीनों मॉडल के बाद इंडिया में Poco X3 भी लॉन्च हो चुका है। लेकिन Redmi Note 10 सीरीज दरअसल कहाँ पर है? कहा जा रहा है कि इस साल टोटल चार Redmi Note 10 सीरीज के अंदर स्मार्टफोन आएगा। एक तो होगा Redmi Note 10 base variant, दूसरा होगा Redmi Note 10 Pro 4G, Redmi Note 10 Pro 5G, Redmi Note 10 Pro Max। ये टोटल चार डिवाइस होगा। तो इस वीडियो में आपको जो Redmi Note 10 Pro का 4G एडिशन आने वाला है उसके बारे में सारा इन्फॉर्मेशन दूंगा, क्योंकि कुछ देर पहले दरअसल Redmi Note 10 Pro 4G के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन मेरे पास आ चुका है, वही मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना कोई वक्त खबर। आज का वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप GADGET WORLD चैनल पर नए हैं और ऐसे वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो GADGET WORLD चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं, Xiaomi की तरफ से एक नया स्मार्टफोन FCC सर्टिफिकेट साइड में आ चुका है। कहा जा रहा है कि यही स्मार्टफोन होगा दरअसल Redmi Note 10 Pro का 4G एडिशन। जैसे कि इसमें देख सकते हैं इस स्मार्टफोन का जो मॉडल नंबर वो है दरअसल M two one zero one K six G। अगर इसके कोड नेम की बात करें, जब स्मार्टफोन चाइना पे आएगा इसका नाम होगा स्वीट, जब स्मार्टफोन इंडिया में आएगा उसका नाम होगा sweet in, in for India. और आप इस नीचे कनेक्टिविटी ऑप्शन में भी देख सकते हैं, इसमें आपको डुअल बैंड वाईफाई मिलेगा, मतलब 2.4 और 5, कोई 6 गीगाहर्ट्ज वाला वाईफाई कनेक्शन आपको नहीं मिलेगा। ये स्मार्टफोन जब आएगा तो आपको मिलेगा MIUI वर्जन 12। तो आप इसके डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं इस बार कॉन्फर्म न्यूज है कि Redmi Note 10 Pro का 4G एडिशन में आपको IPS डिस्प्ले देखने को मिलेगा, कोई AMOLED डिस्प्ले देखने को आपको नहीं मिलेगा। अगर डिस्प्ले साइज के बारे में बात करें वही 6.7 इंच के आसपास इसका डिस्प्ले होगा, आइदर गोरिल्ला ग्लास 3 या फिर गोरिल्ला ग्लास 5 के इसका प्रोटेक्शन होगा। अगर इसके कैमरे के बारे में बात करें, जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं इधर साफ साफ लिखा है, इसमें आपको 64 मेगापिक्सल मेन सेंसर, उसके साथ 8 मेगापिक्सल अल्ट्रावाइड सेंसर, उसके साथ 2 मेगापिक्सल मैक्रो और 2 मेगापिक्सल डेप्थ सेंसर देखने को मिलेगा। और आप इस छोटे से मॉडल नंबर को देख सकते हैं sixty four S five K G W two. अगर आप इसे थोड़ा सा गूगल करेंगे तो आपको पता चलेगा ये दरअसल सैमसंग का सेंसर है। मतलब कॉन्फर्म न्यूज है कि जो Redmi Note 10 Pro 4G आने वाला है उसमें आपको सैमसंग का 64 मेगापिक्सल मिलेगा, सोनी का देखने को नहीं मिलेगा। जब स्मार्टफोन इंडिया में आएगा तो आपको NFC का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन इसका जो चाइना वाला वर्जन उसमें आपको NFC का सपोर्ट देखने को जरूर मिलेगा। अगर प्रोसेसर के बारे में बात करें, इसमें Xiaomi का वही पुराना फेवरेट प्रोसेसर जो कि स्नैपड्रैगन 732G, जो कि आपको Poco X3 में देखने को मिलता है। ये जो अपकमिंग स्मार्टफोन आने वाला है इसमें भी देखने को मिलेगा। जो अपकमिंग Poco F2 आने वाला है उसमें भी आपको देखने को मिलेगा वही सेम स्नैपड्रैगन 732G, जिसका मॉडल नंबर है SM7150। और अगर इसके बैटरी के बारे में बात करें, देखिए इधर साफ साफ लिखा है, इसमें आपको 550 mAh बैटरी देखने को मिलेगा। और इसके साथ फाइनली एक और इन्फॉर्मेशन है कि बहुत ज्यादा चांस है कि इस Redmi Note 10 Pro 4G एडिशन में 120 Hz रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगा। तो Redmi Note 10 Pro 4G के बारे में अभी तक टोटल यही सारे कॉन्फर्म इन्फॉर्मेशन मिला है, मतलब ये चीज हम कॉन्फर्म हो सकते हैं 6.7 Seven inch full H D I P S display मिलेगा, स्नैपड्रैगन 732G processor मिलेगा। हर बार की तरह इसमें भी आपको बहुत सारे रैम और स्टोरेज वेरिएंट देखने को मिलेगा, जैसे कि four six eight G B RAM, sixty four one twenty G B storage variant, RAM होगा L P D D R four X, memory होगा मेरे ख्याल से U F S two point one या फिर टू पॉइंट टू, कैमरा होगा सिक्सटी फोर एट टू और टू, फ्रंट आइदर सिक्सटी मेगापिक्सल या फिर ट्वेंटी मेगापिक्सल होगा, बैटरी होगा five thousand fifty M H, उसके साथ मेरे ख्याल से थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्ज होगा, क्योंकि Xiaomi रिसेंटली अपने सभी स्मार्टफोन में थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्ज प्रोवाइड कर रहा है। और जो सबसे मेन चीज, अगर इसके Price के बारे में बात करें, अब देखिए ये जो पोको एफ टू आने वाला है जो कि होगा दरअसल पोको एक्स थ्री का लाइटर वर्जन, कहा जा रहा है कि उसका Price होगा ऑलमोस्ट फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास। तो इसलिए मुझे लग रहा है कि क्योंकि इस वाले स्मार्टफोन में आपको पोको से थोड़ा सा ज़्यादा बैटरी देखने को मिलेगा, तो मेरे ख्याल से इसका Price सोलह से सत्रह हज़ार के बीच में होने का सबसे ज़्यादा चांस है। और अगर लॉन्च डेट के बारे में बात करें, मुझे जितना लगता है आइदर फरवरी के मिडिल या फिर आखिर में इसके बारे में हंड्रेड परसेंट इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा। तो आज के वीडियो तक, उम्मीद है आज के छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको पसंद होगा। वैसे आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि redmi note 10 pro जो फोर जी एडिशन आने वाला है उसमें आपको क्या चाहिए था, डायमेंसिटी सीरीज का कोई प्रोसेसर चाहिए था या फिर स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी टू जी के साथ आप सेटिस्फाइड हो। इसके बारे में मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive. Thank you.